नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Apni Apps चैनल पर। मैं हूं श्रृंगार और एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेकर आया हूं बहुत ही काम की चीज़। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि Freecharge एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके आप UPI Transaction कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप अपने बैंक अकाउंट से दूसरे के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं सिंपल Freecharge एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हुए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले चाहूँगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर आप कर दें। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको Freecharge जो है ओपन कर लेना है। इस तरीके की एप्लीकेशन है, आपको पता है। ये आपको बोलता है for the love of cashback scan any QR to pay at any store. ठीक है भाई, अभी फ़िलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ, इतना भी प्यार नहीं है मुझे पैसे भेजने से किसी को। तो इस तरीके की एप्लीकेशन खुलकर आती है। ऊपर आपका नाम, आपकी UPI आईडी Freecharge वाली और चेक बैलेंस का ऑप्शन, यहाँ पर जो है घंटी जिस पर आपको दिखाई देते हैं ऑफर्स, यानी कि नोटिफिकेशन में ऑफर दिखाई देते हैं। फिर है pay later, rent payment, mutual funds और बहुत सारी चीज़ें जिनसे अभी हमें काम नहीं है, हम करने वाले हैं UPI मनी ट्रांसफ़र। देखिए UPI मनी ट्रांसफ़र आप दो तरीकों से कर सकते हैं। पहला है स्कैन एनी क्यूआर, कोई भी क्यूआर कोड स्कैन करेंगे तो सामने वाले की UPI आईडी आपको दिखाई देगी और उसके थ्रू आप उन्हें पैसे भेज सकते हैं। दूसरा है UPI सेंड मनी, जहां पर आप सामने वाले की UPI आईडी मैन्युअली डालते हैं या फिर उनका फ़ोन नंबर लिखते हैं। तो देखिए जैसे स्कैन एनी क्यूआर क्या होता है, इसमें आपका जो कैमरा है वो खुल जाता है। यहाँ पर आपसे परमिशन पूछी जा सकती है। आप इस तरीके से कैमरा जब खोलें, यहाँ पर आप क्यूआर रखेंगे, स्कैन हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि भाई लाइट कम है और फ्लैश जलाना है तो इस तरीके से फ्लैश जला लें। अगर आप गैलरी में से कोई क्यूआर उठाना चाहते हैं तो इस तरीके से गैलरी में आप जा सकते हैं और वहाँ से कोई क्यूआर उठा करके ला सकते हैं, जैसे कि ये तो इनवैलिड क्यूआर बता रहा है क्योंकि फिलहाल वो अच्छे तरीके से प्रोसेस नहीं हुआ है। ऑन द गो पिन क्या है, इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को जरूर बता दूंगा। तो फिलहाल हम बैक आते हैं और आप देख रहे हैं UPI सेंड मनी का ऑप्शन, इस पर टैप करते हैं। टैप करने के बाद देखिए पेंडिंग फेवरेट्स और पे सेल्फ का ऑप्शन है। पे सेल्फ का मतलब आप ही अपने अकाउंट से अपना जो दूसरा अकाउंट है उसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऐड अपडेट बैंक अकाउंट का भी ऑप्शन है। तो आपने फ़ोन पे पर भी ये फीचर देखा होगा कि भाई आपके दो अकाउंट है, एक अकाउंट से दूसरे में पैसे ट्रांसफर करने हैं तो आप पे सेल्फ का बटन दबा सकते हैं। फिलहाल हम किसी दूसरे इंसान को डालने वाले हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं मोबाइल नंबर डालना है तो चलिए मोबाइल नंबर डालते हैं। और देखिए इस तरीके से मोबाइल नंबर डालने के बाद ये जो है चेक कर लेता है। अभी दो आईडी दिख रही है, दोनों भी आईडी एक ही जन की है, एक पेटीएम वाली है और एक बनी हुई है वाईबीएल यानी कि फ़ोनपे की। तो हम किसी पर भी भेज सकते हैं। तो चलिए वाईबी वाली, वाईबीएल वाली सेफ है रहती है क्योंकि पेटीएम पर हो सकता है पेटीएम पेमेंट्स बैंक में पैसा चला जाए। तो हम यहाँ पर वाईबीएल वाली उठाते हैं और पे नाउ का बटन कर देते हैं। पे नाउ का बटन करने के बाद यहाँ जैसे एक रुपये ऑप्शन करना चाहते हैं तो उतना रुपये यहाँ पर लिखिए। नीचे जो है चूज कैटेगरी ऑप्शनल है, आप चाहें तो जैसे आप किसी को रेंट पे कर रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं, मेंटेनेंस के लिए दे रहे हैं, फैमिली में दे रहे हैं, आप फ्रेंड को दे रहे हैं, तो टू फ्रेंड में सेलेक्ट कर लेता हूँ। फ्यूचर ट्रांजैक्शन के लिए ये आईडी सेव करना है क्या, तो चलिए सेव कर लेते हैं। अगर आप चाहते नहीं करना है तो नहीं करिए इसको, और सिर्फ पे का बटन दबा देना है। पे का बटन दबाते ही यहाँ पर आपको UPI पिन डालनी होगी, जो कि मैं डाल देता हूँ फटाक से। तो ये देखिए मैंने अपनी UPI पिन जो है यहाँ पर डाल दी है। अभी मुझे सिर्फ राइट का बटन दबाना है। ये दबाते ही ट्रांजेक्शन हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है और आप देखते हैं कि एक ट्रांजैक्शन हो चुका है। यहाँ पर दिख रहा है पेड टू, जो भी मैंने इनको भेजना चाहा। उसके बाद UPI आईडी दिखाई दे रही है, फिर नीचे दिखाई दे रहा है इतनी तारीख, टाइम ये है। शेयर करना चाहते हैं अगर रिसीट तो आप शेयर भी कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन है गो होम का, तो हम सिंपल गो होम का बटन दबाते ही बाहर आ जाएंगे। अगर ये ट्रांजैक्शन आप देखना चाहते हो तो अपने अकाउंट पर आई जाए आ जाएंगे और माई transactions में सर्च कर लेंगे तो आपको ट्रांजैक्शन दिखाई दे देता है। देखिए money send to this one. तो ये है दोस्तों प्रोसेस पूरी अपने Freecharge से UPI transaction करने की। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, अगर काम का लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।